नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UPSC to the point में। आज हम Indian Express newspaper 21 January 2023 का डिस्कशन करेंगे। फ्रंट पेज पे ऐसे कुछ ज़्यादा खबर है नहीं, एक ही खबर है, big tech needs to pay publisher for content government. तो गवर्नमेंट ने वैसे अभी कोई ऑर्डर पास नहीं करा है, लेकिन एक गवर्नमेंट के सेक्रेटरी ने बोला है कि जो बिग टेक कंपनीज हैं जैसे कि फेसबुक हो गया, ठीक है, गूगल हो गया, यहाँ पर आप देखते होंगे कि गूगल वगैरह पे न्यूज़ कंटेंट वगैरह आता है अपने आप, और फेसबुक भी अगर आप स्क्रॉल करते होंगे तो न्यूज़ वगैरह उसमें दिखाता है। तो सरकार ये कह रही है कि जो ये न्यूज़ कंटेंट होता है इसको दिखाने के लिए इस पर जितना क्लिक वगैरह होगा उसके रेशियो में जो बिग टेक कंपनीज़ हैं उनको पे करना पड़ेगा, ठीक है, पे करना पड़ेगा किसको, पब्लिशर्स को, जो न्यूज़ पब्लिशर्स हैं उनको पे करना पड़ेगा। और ये लेजिस्लेशन ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया में ऐसा कुछ सिमिलर सा आ गया है और इस पर काफ़ी विवाद हुआ था, लेकिन सरकार भी मतलब इंडियन गवर्नमेंट भी यही कह रही है कि ऐसा करना पड़ेगा, क्योंकि इससे क्या होता है कि जो पब्लिशर्स होते हैं उनको नुकसान होता है, उनके न्यूज़ लोग देखते हैं, लेकिन जो है पेमेंट उनको कोई करता नहीं है, तो फिर वो अपना काम कैसे चला पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों और तो कुछ है नहीं खबर इसमें आज के न्यूज़पेपर में। एक जो है ये Women in command role हमने ऑलरेडी डिस्कस करा था, इसमें जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है उसके बारे में थोड़ा सा दे रखा है, वो देख लेते हैं। और क्या है कि it is not the women officer did not reach the rank of colonels और beyond in the past but they were only in two branches, ठीक है। तो इससे पहले भी कर्नल के पोस्ट पे औरतें जो है इंडियन आर्मी में गई थी, लेकिन केवल दो ब्रांचेस थी। पहला गया था जज एडवोकेट जनरल JAG branch और दूसरा एजुकेशन कॉप्स, ठीक है। इससे पहले इन दो ब्रांचेस में ही गई थी, और अब और भी कॉम्बैट जो प्योर कॉम्बैट रोल है उनके अलावा जितने भी ब्रांचेस हैं अब सब में जो है कर्नल के उसमें जा पाएंगे और कमांडिंग रोल कर पाएंगी। और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की बात करेंगे इसमें तो Supreme Court's order to grant permanent commission to women army officials in February 2020 open the door for promotion to women officer across all streams in the army except for pure combat role, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर से ये डोर ओपन हो गया था और अब इसका इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है। एक वर्ड है Hakku Patra. Hakku Patra बेसिकली क्या होता है, कर्नाटका में पीएम मोदी ने बहुत सारे ट्राइबल्स और लोगों को Hakku Patra दिया है। इसका मतलब ये होता है कि Hakku Patra और land title deeds, basically land titles होते हैं। तो 5 फैमिली को जो कि बंजारा या फिर लंबनी कम्युनिटी जो कि नोमैडिक शेड्यूल कास्ट ट्राइब है कर्नाटका में, वहाँ पे दिया है Hakku Patra, ठीक है। तो Hakku Patra आपको वर्ड अगर ऐसे याद कर सकते हैं तो याद कर लीजिए, क्योंकि मैं भी कभी पूछ ले गलती से। उसके बाद एक जो है सुप्रीम कोर्ट का जो हो रहा है उसके बीच उसमें उसके ऊपर है, वैसे हमने ऑलरेडी डिस्कस करा है, लेकिन ये जो है Faizan Mustafa बहुत अच्छा लिखते हैं, इसलिए हम एक बार कुछ 2-4 पॉइंट्स देख लेते हैं। तो इसमें बेसिकली कॉन्टेक्स्ट यही है कि जो सुप्रीम कोर्ट मैंने कलीजियम रिकमेंडेशन दिया था जिसमें जो है एक जज थे जो कि गे थे, उनको जज बनाने, एडवोकेट बेसिकली थे, इनको हाई कोर्ट का जज बनाने के लिए कॉलेजियम ने रीट्रेट करा है और सरकार इस पर आपत्ति कर रही है, तो उस बारे में है ये। The independence of the judiciary is not the private right of जजेस, it is the right of citizens. ठीक है, तो सबसे पहले ये बताया इन्होंने कि जो जुडिशरी का इंडिपेंडेंस है ये कोई जजेस का राइट नहीं है, सिटीजन्स का राइट्स है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है सिटीजन्स का कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो इंडिपेंडेंट रहे, तभी तो उनके राइट्स की प्रोटेक्शन कर सकती है। फिर उसके बाद ये इस वाले पे आ गए कि does person sexual orientation make him ineligible for appointment as a जज ऑफ अ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट। क्या सेक्सुअल ओरिएंटेशन से फ़र्क पड़ना चाहिए कि नहीं से पड़ना चाहिए, ये बात इसमें आगे इसमें डिस्कस इन्होंने करा है। The reiteration of 5 year old recommendation, मतलब बेसिकली 5 साल पहले रिकमेंड कर रहा था दिल्ली हाई कोर्ट कलीजियम ने इनके एलिवेशन के लिए, जो जज बेसिकली सौरभ कृपाल जी हैं जो एक नामी वकील हैं, लेकिन अभी तक इतना टाइम हो गया। फिर 2021 में सुप्रीम कोर्ट ने उसे फॉरवर्ड किया, फिर 25 नवंबर 2022 को सरकार ने वापस भेजा, तो काफ़ी टाइम हो गया है, ये बेसिकली बात यह है। उसके बाद फिर इसमें जो है ये सब बताया गया कि उनके स्विस पार्टनर वगैरह हैं, ये सब इस पर हमें डिटेल में नहीं जाना है, बेसिकली हमें जो important exam point of view से उस पर ही हम फोकस करेंगे। तो अप्रैल 2021 में यूनियन लॉ मिनिस्टर ने कलीजियम को लिखा था और बोला था कि homosexuality stands decriminalised in India, nonetheless same sex marriage remains bereft of recognition either in codified statutory law or uncodified personal law in India। तो लॉ मिनिस्टर ने यह बोला कि भले ही होमोसेक्सुअलिटी को डिक्रिमिनलाइज कर दिया गया है, लेकिन क्या सेम सेक्स मैरिज कोई लीगल थोड़ी है, ना कि कोई पर्सनल लॉ में ना ही कोडिफाइड लॉज में ये लीगल है। तो फिर ये Faizan Mustafa जी बोल रहे हैं क्या जो कृपाल जी हैं क्या इन्होंने सेम सेक्स मैरिज करी भी है कि नहीं करी है, या फिर केवल लिव इन रिलेशनशिप में ही रहते हैं और लिव इन रिलेशनशिप तो लीगल है। ठीक है, तो लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से भी कोई केस नहीं बनता है, बेसिकली ये कह रहे हैं। उसके बाद ये नवतेज सिंह जौहर केस 2018 में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 377 को डिक्रिमिनलाइज करा था, उसके बारे में बताया और क्या ऑब्जर्वेशंस थी सेक्शन 377 बेसिकली उसको डिक्रिमिनलाइज करा था और क्या ऑब्जेक्शन और क्या कोर्ट ने बोला था उसमें। फिर जो CJI उस समय थे दीपक मिश्रा, उनका जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी को लेकर उन्होंने बात कही थी। और कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी क्या होती है ये आपको पता होना चाहिए, आप ये कहीं भी GS paper में ऐसे में यूज़ कर सकते हैं। और अंबेडकर जी ने कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी के बारे में क्या कहा था ये भी आपको पता होना चाहिए। तो मिश्रा जो कि CJI Deepak Mishra ji थे, उन्होंने बोला कि constitutional morality and said it is not confined to the provisions and literal text that a constitution contains, rather it embraces virtues of a wide magnitude such as ushering in a pluralistic and inclusive society. ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी से हमको जो है एक प्लूरलिस्टिक और इंक्लूसिव सोसाइटी बनानी है, ऐसा उन्होंने बोला था अपने जजमेंट में नवतेज सिंह जौहर केस में, जो कि होमोसेक्सुअलिटी को डिक्रिमिनलाइज करता है।
उसके बाद कोर्ट ने उसी टाइम पे ही आर्टिकल 15 के स्कोप को भी एक्सपेंड करा था। तो court expanded the prohibited grounds of decriminalisation under article 15 to include sexual orientation. ठीक है, आर्टिकल 15 में बेसिकली क्या बताया गया है कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता है और उस पर ग्राउंड्स दे रखे हैं कि क्या क्या कास्ट के ग्राउंड में वगैरह। तो उसमें एक ग्राउंड कोर्ट ने और जोड़ा क्या, सेक्सुअल ओरिएंटेशन के बेसिस पर मतलब डिस्क्रिमिनेशन नहीं करा जा सकता। इसके अकॉर्डिंग तो फिर जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कर रही है वो गलत कर रही है, क्योंकि ये जो वकील साहब हैं इनके सेक्सुअल ओरिएंटेशन के हिसाब से इन पर डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है। It had held that different sexual orientation as absolutely natural. ठीक है, तो नेचुरल बोला था, जो भी अलग अलग तरीके के सेक्सुअल ओरिएंटेशन है वो नेचुरल है, तो इसलिए इस पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। The fact is that most democratic governments elected on popular majority rightly claim to reflect the majoritarian morality. उसके बाद इन्होंने बोला कि मेजोरिटेरियन मोरालिटी के बारे में बात करी है। बेसिकली ये है कि ये बता रहे हैं कि जो सरकारें होती हैं, जो मेजोरिटेरियन सरकार होती है डेमोक्रेसी में इलेक्ट करके आती हैं, वो मेजोरिटेरियन मोरालिटी को रिफ्लेक्ट करना चाहती हैं। मतलब कि जो मेजॉरिटी लोग सोच रहे हैं देश में उस चीज़ पे अपना पोजीशन बनाना चाहती हैं, उस चीज़ से डाइवर्ट नहीं होना चाहती हैं। तो मेजॉरिटी क्या इंडिया में सोचते हैं कि सेम सेक्स के लोग शादी नहीं कर सकते या फिर सेम सेक्स के लोग साथ में नहीं रह सकते, रिलेशनशिप में नहीं रह सकते, ये मेजोरिटेरियन मोरालिटी है और सरकार इसको फॉलो कर रही है और ये हम दुनिया भर में देखते हैं। इसके अलावा और आज के न्यूज़पेपर में कोई आर्टिकल है नहीं जो पढ़ने लायक हो। फिर वर्ल्ड न्यूज़ में भी कुछ नहीं है, जो ऑलरेडी चल रही हैं चीज़ें वही चल रही हैं। इकोनॉमी में भी ऐसा कुछ नहीं है आज जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काम का हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।